अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ दो किस्म के aloo ke paratha की recipes शेयर करूँगी और I hope कि आज की recipes आप लोगों को बेहद ही पसंद आएगी और दोनों aloo ke parathe जो हैं बिल्कुल ही यूनिक और बहुत ही कमाल के बनते हैं, इसीलिए आप लोगों ने recipes को बगैर स्किप किए फुली वॉच करना है। तो चलिए इस मज़ेदार recipes को बनाना स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त aloo ke parathe की recipe. ये aloo ka paratha बनाने में बेहद ही आसान और खाने में लाजवाब बनता है। और आज मैं आप लोगों को एक नए तरीके से aloo ke parathe बनाने का तरीका सिखाऊंगी जो कि बहुत ही आसान और इस तरीके से आपके पराठे बिल्कुल ही फुटबॉल की तरह फूले फूले और इसकी फीलिंग पूरे पराठे के किनारे तक बनेगी। ये aloo ke parathe बिल्कुल ही dhaba style flavour में बनते हैं और घर में मौजूदा मसालों से हम इन्हें तैयार करेंगे कुछ अहम टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तो रेसिपी को फुल वॉच कीजिएगा। रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम aloo ke parathe की फिलिंग रेडी कर लेंगे और यहाँ पर हमारे पास तीन अदद आलू हैं जिनको हमने बॉयल करके ठंडा कर लिया है। तो अभी हम इनको अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो हाथों की हेल्प से भी इसको स्मैश कर सकते हैं। यहाँ पर आलू अच्छे से ग्रेट हो चुके हैं। तो अभी हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। आधा टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे। आधा टेबलस्पून हम इसमें कूटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे जो कि बहुत ही मज़े का फ्लेवर देती है। आधा टेबलस्पून हम इसमें साबुत ज़ीरा ऐड करेंगे। दो अदद हरी मिर्च बारीक कट करके डाल देंगे और दो टेबलस्पून भरकर हम इसमें बारीक कट किए हुए प्याज ऐड करेंगे। प्याज जस्ट फ्लेवर के लिए डालेंगे और मोटे कट नहीं करने, नहीं तो हमारे पराठे जो हैं टूट सकते हैं। वन टेबलस्पून साबुत सूखा धनिया हल्का सा हाथों की हेल्प से मसल कर डाल देंगे। इस तरह बहुत ही मज़े की खुशबू आती है। और आधी प्याली के जितना हम इसमें हरा धनिया बारीक कट किया हुआ ऐड कर देंगे और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर हल्दी पाउडर मिक्स करना भूल गए थे तो लास्ट में अभी आधा टेबलस्पून हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इससे बहुत ही मज़े का कलर आ जाता है और अगेन हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर हमारे पराठे की फिलिंग रेडी हो चुकी है। तो अभी हम इस बैटर को फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे और इसके लिए जो हम आटे की डो रेडी कर लेंगे। यहाँ पर डेढ़ कप हम वाइट आटा यूज़ करेंगे। वाइट आटे से बहुत ही मज़े के कलरफुल जो है हमारे पराठे बनते हैं। अगर आप लोग वाइट आटा यूज़ नहीं करना चाहते तो नॉर्मली जो घर में हम यूज़ करते हैं वो वाला आटा आप इसमें यूज़ कर सकते हो। और साथ ही हम इसमें आधा टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और नमक को सबसे पहले हम आटे के अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अभी हम आटे के अंदर थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और नॉर्मली जैसे घर में आम रोटी बनाने के लिए हम आटा गूंदते हैं, उसी तरह की हम इसकी अच्छे से डो रेडी कर लेंगे। तीन से चार मिनट के लिए आटे को अच्छे से गूंद लेंगे ताकि इसके अंदर जितनी भी गुठलियाँ हैं वो अच्छे से ख़त्म हो जाए और हमारे पराठे भी इस तरह बहुत ही मज़े के बनते हैं। अगर हाथों के ऊपर आटा चिपक रहा हो तो, तो थोड़ा थोड़ा हाथों के ऊपर कुकिंग ऑयल लगाते जाएंगे और अच्छी तरह से जो है हम आटे को गूंद लेंगे और नॉर्मल रोटी की तरह जैसा कि हम आटा बनाते हैं उसी तरह से जो है हम इसकी डो रेडी कर लेंगे। और तीन से चार मिनट गूंदने के बाद यहाँ पर हमारी बहुत ही अच्छे से जो है डो रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जितनी भी गुठलियाँ थी बिल्कुल ही अच्छे से ख़त्म हो चुकी हैं। तो अभी हम इसको कवर करके तकरीबन दस मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। यहाँ पर आटे को 10 मिनट के लिए रेस्ट देने के बाद अब यहाँ पर हम हाथों के ऊपर थोड़ा सा खुश्का लगाते जाएंगे और सारे पेड़े जितने भी इसके बनेंगे हम बना के रेडी कर लेंगे। यहाँ पर हमने सारे पेड़े जो हैं बना लिए हैं। तो अभी हम पेड़े के अंदर जो है फिलिंग रखेंगे। तो ये बहुत ही अहम स्टेप है, इसको गौर से वॉच कीजिएगा। तो सबसे पहले हम पेड़े के किनारे जो है हल्के से जो है इनको पतला कर लेंगे और बीच में एक कटोरी नुमा जो है हम इसको जो है गोल गोल टाइप में बना लेंगे। आप वीडियो को देख के फॉलो कर सकते हैं। इसके सेंटर में जो है हमने फिलिंग रखने की जगह बना ली है और जितनी भी फिलिंग थी हमने उसकी गोल गोल टाइप की बॉल्स बना ली हैं और एक बॉल लेंगे और इसके सेंटर में रख के हम कुछ इस तरह से ऊपर से आटे को कवर कर देंगे। यहाँ पर मैं आप लोगों को दो तरह से aloo ke parathe की फिलिंग सिखाऊंगी, जो कि दोनों ही बहुत ही आसान है। आप देख सकते हैं कि फर्स्ट वाली किस तरह पेड़े के अंदर हमने फिलिंग रखी है, पता भी नहीं चल रहा और हमारा पेड़ा जो है बन के रेडी हो चुका है। स्टेप नंबर दो पर सबसे पहले पेड़े को हम थोड़ा सा बेल लेंगे। उसके बाद एक फिलिंग की बॉल उठाकर इसके सेंटर पर रखकर ऊपर से हम इसको कवर कर देंगे। जैसा कि हम मोमोज़ की फिलिंग करते हैं सेम उसी तरह का प्रोसेस है। इन दोनों स्टेप में से जो आप लोगों को ज़्यादा इजी लगे आप फॉलो कर सकते हैं। अगर आप फिलिंग की बॉल्स बना लेंगे तो आपके सभी पराठों की फिलिंग जो है वो बराबर की होगी और सबका जो टेस्ट है वो बराबर का बनेगा। यहाँ पर हमने सारे पराठे के जो पेड़े हैं बना के रेडी कर लिए हैं। तो अभी हम पराठा बेलेंगे। यहाँ पर हम सेम उसी तरह सबसे पहले पराठे के किनारे को हल्का सा प्रेस कर लेंगे ताकि इसकी फिलिंग जो है वो पूरे पराठे के अंदर फैल जाए और इसके बाद बेलन की हेल्प से हम पूरे पराठे को अच्छी तरह से बेल लेंगे। आप देख सकते हैं कि फिलिंग पूरे पराठे के अंदर किनारों तक जो है नज़र आ रही है। इस तरह से आसानी से इसकी फिलिंग हो जाती है और पराठे को हम नॉर्मल रोटी से थोड़ा सा मोटा बेलेंगे।
यहाँ पर हमने तवा गर्म होने के लिए चढ़ा रखा था, तो अभी हम पराठे को अच्छे से कुक कर लेंगे। वन मिनट के बाद हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। इस स्टेज पर अगर आप पराठे को क्रिस्पी और खस्ता बनाना चाहते हैं तो फ्लेम को हाई रखना है। इस तरह बहुत ही खस्ता पराठे बनते हैं और नॉर्मल पराठे की तरह ऊपर से कुकिंग ऑयल लगाएंगे। आप चाहें तो इस स्टेज पर बटर भी लगा सकते हैं। माशाल्लाह आप देख सकते हैं कि हमारा पराठा किस तरह फुटबॉल की तरह फूल चुका है और इसका कलर चेक करें कितना प्यारा बना है। इसी तरह हम अपने सभी पराठे जो हैं बनाते जाएंगे और आप देखते जाइएगा कि इंशाल्लाह हमारा एक भी पराठा फेल नहीं होगा। और आप इसकी फीलिंग चेक करें कितनी यमी किस्म की अंदर तक बिल्कुल ही किनारे तक जो है इसकी फीलिंग नज़र आ रही है। अगर आप सेम प्रोसेस से सेम तरीके से इसको फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आपके पराठे भी इसी तरह के सेम बनेंगे। सो, इस स्टेज पर अगर आप लोगों को लगे कि मैंने आप लोगों को कुछ अच्छा सिखाया है तो प्लीज़ जल्दी जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए आने वाली नई रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिले और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और आप देख सकते हैं कि हमारा कितना मज़ेदार यमी किस्म का पराठा बन के रेडी हो चुका है। अभी आप हमारे लास्ट वाले पराठे का कलर चेक करें और कितना यमी किस्म का सुपर कमाल का बन के रेडी हो चुका है। और इन सब का जो फ्लेवर है वो इतना मज़े का, इतना कमाल का बनता है। जब आप इसको घर पे ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह पूरी फैमिली जो है आपको बार बार ये पराठे बनाने के लिए जो है फरमाइश करेगी। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारे सभी पराठे जो हैं बन के रेडी हो चुके हैं। कुछ जो है हमारे एडवांस में खाए जा चुके हैं और कुछ जो है मैं आप लोगों को चेक कराऊंगी और इनकी फीलिंग जो है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि कितनी किनारे तक जो है इसकी फीलिंग आ चुकी है। ये बहुत ही सुपर यमी कमाल के पराठे बनते हैं, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक किए बगैर मत जाइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। आजकल के सीज़न में ये पराठे बहुत ही मज़े के लगते हैं। आप इसको अचार के साथ भी खा सकते हैं और हरी चटनी के साथ भी इसको सर्व कर सकते हैं, बहुत ही मज़े के लगते हैं। और इस पराठे के अलावा आप मेरे चैनल पर और भी यमी किस्म की paratha recipes वॉच कर सकते हैं। किस तरह से आप बगैर आटा गूंदे aloo ke parathe बिल्कुल ही फुटबॉल की तरह फूले हुए से बना सकते हैं और बच्चों के लिए स्पेशल पराठा जो आपके बच्चों को सेहतमंद और तवाना रखे, लाजमी वॉच कीजिएगा। तो मिलते हैं नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ एक और यूनिक चीज़ स्टफ्ड पराठा। इससे पहले मैंने आप लोगों के साथ लिक्विड डो से बनने वाला aloo paratha की रेसिपी शेयर की थी, जो कि फुटबॉल की तरह फूला फूला सा बना था। इस पराठे में मैंने थोड़ी सी चेंजेस की हैं, इससे ये पराठा और भी मज़े का बनता है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चैनल पर नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिले।
यहाँ पर 500 ग्राम आलू को हमने बॉयल करके अच्छे से मैश कर लिया। जस्ट इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो अभी हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। हाफ टेबल स्पून के करीब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। हाफ टेबल स्पून के करीब हम इसमें कूटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे और वन टेबल स्पून के करीब हम इसमें भुना कूटा ज़ीरा ऐड करेंगे। नमक के अलावा आप इसमें जितने भी स्पाइसेस ऐड करेंगे, आप लोगों ने रोस्टेड ऐड करने, इससे बहुत ही मज़े का फ्लेवर आता है। और इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के करीब काली मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून के करीब हम इसमें भुना कूटा सूखा धनिया ऐड करेंगे और इसके अलावा हम इसमें ऐड करेंगे दो अदद हरी मिर्च बारीक कट की हुई। हरी मिर्च ऐड करने के बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कट किया हुआ ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून के करीब हम इसमें चाट मसाला ऐड करेंगे और इसके अलावा हम इसमें दो चुटकी के करीब अजवाइन ऐड करेंगे। इससे हमारे पराठे का टेस्ट जो है वो बहुत ही कमाल का बन जाता है। आप लोगों ने लाजमी इसमें ऐड करना है। यहाँ पर हमारे सारे स्पाइसेस जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। तो एक कप हम इसमें गंदम का आटा ऐड करेंगे और एक कप हम इसमें मैदा ऐड करेंगे। अगर आप ज़्यादा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप दोनों कप जो है आटे के यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैदा से इसका कलर और टेस्ट और भी मज़े का लगता है। तो एक कप जो है हम दूध का लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें ऐड करते जाएंगे और एक इसकी सख्त सी डो रेडी कर लेंगे। दूध की जगह आप पानी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन दूध से इसका फ्लेवर और भी मज़े का बनता है। और इसको हमने लिक्विड नहीं बनाना, जिस तरह हम नॉर्मल आटा बनाते हैं रोटी बनाने के लिए, उससे थोड़ी सी सख्त जो है हमने इसकी डो रेडी करनी है। यहाँ पर हमने सारी डो को इकट्ठा कर लिया है और आप देख सकते हैं कि एक कप से भी थोड़ा सा दूध बच गया है, यानी कि पौना कप जो है हमारा दूध का लगा है। आप लोग भी इसी तरह थोड़ा थोड़ा ऐड करके डो को इकट्ठा कीजिएगा और ये आप लोगों के आटे पे डिपेंड करता है कि आप लोगों का आटा किस तरह का है। तो अभी हाथ को जो है हम थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लगाते जाएंगे और दो से तीन मिनट के लिए हम आटे को अच्छे से गूंद लेंगे। यहाँ पर आटा जो है हमने अच्छे से गूंद लिया है। नॉर्मल रोटी से थोड़ा सा सख्त जो है हमने इसकी डो रेडी करनी है। ऊपर से हम इसको हल्का सा कुकिंग ऑयल लगाएंगे और पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसको रेस्ट आने के लिए छोड़ देंगे। क्योंकि हम चीज़ी पराठा बना रहे हैं तो यहाँ पर चीज़ को हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है और थोड़ा सा हम इसमें बारीक कट किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और टेस्ट के लिए हम इसमें थोड़ी सी काली मिर्च ऐड करके इसको मिक्स कर देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे बहुत ही मज़े का फ्लेवर बनता है। और यहाँ पर आटे को अच्छे से रेस्ट आ चुका है तो हम नॉर्मल रोटी से थोड़ा सा बड़ा पेड़ा लेंगे और इसको गोल सा एक पेड़ा सा रेडी कर लेंगे। पेड़ा हमने बेल लिया है तो अभी थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और इसे नॉर्मल रोटी की तरह हम बेल लेंगे। आज मैं आप लोगों को दो तरह के पराठे बनाना सिखाऊंगी, एक चीज़ पराठा और एक विदाउट चीज़ पराठा। तो नॉर्मल रोटी से हम इसे थोड़ा सा मोटा बेलेंगे क्योंकि इसके अंदर हमने आलू की स्टफिंग डाली है, तो इस तरह की जो इसकी थिकनेस है वो होनी चाहिए।
ये हमारा विदाउट चीज़ Paratha है। तो अभी हम दूसरा पेड़ा चीज़ पराठे का बेलेंगे। इसी तरह का सेम एक और पेड़ा बनाएंगे। आटे से डस्ट करेंगे और हम इसकी एक छोटी सी फास्ट में रोटी बेलेंगे, क्योंकि हमने इसके अंदर फिलिंग करनी है चीज़ की। तो इस स्टेज पर जितनी ज़्यादा आप इसकी फिलिंग करेंगे उतना ही हमारा Paratha जो है बहुत ही मज़े का बनेगा। तो स्टफिंग रखने के बाद हम इसको साइडों से कवर करके इसको फोल्ड करते जाएंगे। अच्छे से इसको फोल्ड करेंगे ताकि हमारी चीज़ जो है वो बाहर ना निकल जाए। और बहुत ही अच्छे से इसको कवर कर लेने के बाद हम इसको दोबारा से इसका एक गोल सा पेड़ा बना लेंगे और अगेन जो है हम इसको बेलेंगे। हल्के हल्के हाथों से हम इसको बेलेंगे ताकि चीज़ जो है वो बाहर ना निकल आए। यहाँ पर Paratha जो है हमने बेल लिया है। तो अभी हमने मीडियम फ्लेम पर तवे को गरम कर लिया था और सबसे पहले हम वो वाला विदाउट चीज़ वाला Paratha सेकेंगे जिसमें हमने चीज़ की फिलिंग नहीं की है। तो ये भी बहुत ही मज़े का Paratha बनता है, बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट पराठे बन के रेडी हो जाते हैं। यहाँ पर दो से तीन दफ़ा फ्लिप करने के बाद अभी हमने इसके ऊपर से थोड़ा सा जो है तेल अप्लाई कर देंगे। आप चाहें तो इस पर देसी घी भी लगा सकते हैं, क्योंकि देसी घी से इसका टेस्ट और भी बहुत ही मज़े का लगता है। और बहुत ही प्यारा कलर आने पर हम इसको डिश आउट कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना खूबसूरत, कितना प्यारा सा बना है। तो इसी तरह जो है ये पराठे खाने में भी बहुत ही कमाल के लगते हैं। तो अभी जो है हम इसको एक ट्रे में निकाल लेंगे। तो अभी जो है हम वो वाला Paratha जो है हम सेकेंगे जिसमें हमने चीज़ भरी हुई थी। चीज़ स्टफ्ड पराठे को हम थोड़ा सा कम फ्लेम पर पकाएंगे ताकि जो हमने इसमें चीज़ फिल की है वो इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाए। और थोड़ा थोड़ा सा टाइम देते हुए हम इसे फ्लिप करते जाएंगे और बिल्कुल ही लो फ्लेम पर हम इसको कुक करते जाएंगे। तीन से चार दफ़ा फ्लिप करने के बाद इस पर भी हम थोड़ा सा तेल अप्लाई कर देंगे और तेल अप्लाई करने के बाद इसको हम प्यारा सा कलर आने तक कुक करेंगे। यहाँ पर हमारा चीज़ फिलिंग वाला जो Paratha है वो भी रेडी हो चुका है। आप इसका कलर चेक करें कितना प्यारा बना है। जितना ये देखने में प्यारा लगता है उससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में लाजवाब बनता है। तो बस सेम प्रोसेस से हमने सभी पराठों को जो है इसी तरह सेकते जाएंगे और प्यारा सा कलर आने पर हम इन्हें डिश आउट करते जाएंगे। बस एक चीज़ का आप लोगों ने लाजमी ख्याल रखना है कि जिन पराठों के अंदर हमने चीज़ को फिल किया है इन्हें हम थोड़ा सा कम फ्लेम पर कुक करेंगे ताकि जो चीज़ है इसमें अच्छे से मेल्ट होनी चाहिए, वरना अक्सर ऐसा होता है कि हमारे पराठे ऊपर से तो सिक जाते हैं लेकिन चीज़ अंदर से अच्छे से मेल्ट नहीं होती। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे मज़ेदार चीज़ स्टफ्ड पराठे जो हैं वो बनके तैयार हो चुके हैं। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप इन्हें बच्चों को सुबह नाश्ते में भी बना के दे सकते हैं और आप इन्हें लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। I hope कि मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं न्यू और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।